अमित आपके हिसाब से सबसे जटल और रहसे में चीज़ क्या है यूमन ब्रेन बहुत सारे विज्ञानिकों का भी यही मानना है हमारा जो मस्तिश्क है अद्बुत है लेकिन क्या हम अपने मस्तिश्क की सेहत के प्रती सजग है ब्रेन से जुड़ी एक बिमारी है ब्रेन ट्यूमर जिसको लेकर जागरुकता की कमी दिखाई देती है और इसलिए आठ चून को वर्ल ब्रेन ट्यूमर डे मनाया जाता है तो आज हेलो डॉक्टर सेग्मेंट में भी हम बात करेंगे ब्रेइन ट्यूमर को लेकर जानेंगे इसका निदान हमारे साथ स्टूडियो में एक्सपर्ट्स मौझूद हैं आएए उनका स्वागत करते हैं दॉक्टर पी सरच चंद्रा का आपका स्वागत है हमारे कारेक्रम में आप है प्रोफेसर डिपार्टमेंट ऑफ नियूरो सर्जरी एंस साथ ही वेलकम करना चाहेंगे डॉक्टर दलजीत सिंग का नमस्का रॉक्साब गॉणिंग डारेक्टर प्रोफेसर डियूरो सर्जरी चीवी पंथ अस्पताल नहीं दिल्ली से डॉक्टर दलजीत आपसे ही शुरू करते हैं जब हम कहते हैं ब्रेइन ट्यूमर तो आम व्यक् और ये ट्यूमर अपनी ग्रोथ की वज़े से अलग-अलग सिंटम प्रिड्यूस करने लग जाता है आपके कैप्शन ने कुछ सिंटम अलएडी दिखा दिये हैं सरदर्द होना उल्टी होना बॉडी के किसे हिस्से में लगवा आ जाना ये कॉमन सिंटम है इसके अलावा ब लोकेशन के हिसाब से बनते हैं ब्रेन में अलग-अलग अलग अलग पाट हैं उनकी लोकेशन के हिसाब से अलग-अलग सिंटम आते हैं जैसे आखों में दिखना का कम हो जाना सुनाई कम देना चक्कर आना खाना खाने में दिक्कत आ जाना पानी निकल जाना खाना खाना का पीरिट्स का कमी आ जानम तो यह कुछ एबनॉर्मल सिम्टम्स हैं या अनकॉमन सिम्टम्स जो ब्रेइन ट्यूमर के कैस्टेज में हो सकते हैं डॉक्टर रचंद्रा अकसर कहा ऐसा समझा जाता है कि ब्रेइन ट्यूमर और ब्रेइन कैंसर इंटर लिंक्ट है तो क्या दोनों की छीज है डोनों का कारण यह एक दूसरित दोनों का कारण है बिलकुल नहीं कुछ ट्यूमर ह Loc al ayis ka मतलब इसमें कई सारे ब्रेंन ट्यूमर होसकतें बहुत सारे रे अगर के देपंड है कि कुछ टीमर ज़ादा है कुछ टूमर का गुरॉथ ठोड़ा कम होता है ऐसे होते हैं जो जिन्दगी बढ़ते है वो तुरब के साथ देते हैं दो मरी जाता है अधीक गडर के साथ लेकिन टूमर का साइज फिलहाल उतना ही रहता है पूरी जिंदीगी पर बहुत ही तुरमार में घानसर कि बात तो चलिए तो बहुत रहात की बात है कि सिरफ ट्यूमर अगर डाइग्नोस हो तो गवराना नहीं है लेकिन ब्रेन ट्यूमर से जुड़े यदि आपके भी कोई सवाल है डॉक्टर दलजीत से डॉक्टर शारे चद्रा से तो हमारे स्टूडियो का नमबर नोट करें आप हमें कर सकते हैं शुन्य एक एक तिली का स्टीडी कोड और नमबर है दो तीन शुन्य नौ साथ माश्टीन दो 011 is our code and number is 23097532 तो जैसा डॉक्टर दाजीत आपने कहा कि कुछ common symptoms तो होते हैं कि सरदर्द वगएरा लेकिन uncommon symptoms भी हो सकते हैं कि आखों की रोशनी या जैसे उल्टी वगएरा ऐसे में फिर हम जब neurosurgeon के पास आएं तो diagnostic test क्या होते हैं standard diagnostic test आज की जो दिन में है वो है MRI और CT scan ये डिपेंड करता है आप किस कोने में हिंदुस्तान के आपके वहां पर क्या facility अविलेबल हैं बिना MRI और CT scan के आज की डेट में टूमर डाग्नोज ब्रें टूमर डाग्नोज नहीं होता क्या है MRI CT scan ये दोनों एक ही है अलग है MRI जो है magnetic rays के उपर principle के पर बेस्ट है इसको magnetic resonance imaging बोला जाता है जो CT scan है वो radiation के उपर है एक तरह का X-ray modified X-rays है उसमें radiation मिलती है patient को और radiation के साथ exposure होता है MRI बहुत सेफ है MRI में किसी तरह की radiation नहीं होती है मान लिजे रिपीट करना होता है किसी का scan कुछ time के बाद या operation के बाद तो MRI is safer than repeating the CT scan बच्चों में MRI is more safe than CT scan because में radiation नहीं मिलती है तो CT scan और MRI दो अलग-अलग mode of investigation क्योंकि हमने दिखा है कभी-कभी अगर किसी के हड़ी तूट जाए बगवान ना करे तो अकसर CT scan होता है X-ray के बार लेकिन brain के case में आप कह रहे है जादा MRI रिफर्ट है brain में हड़ी नहीं है ना brain के बाहर हड़ी है ना शरीर के अंदर हड़ी हैं तो हड़ी के लिए CT scan ज्यादा अच्छा है और ब्रेन के लिए जहां पर टिशू है वहां पर MRI ज्यादा आच्छा है वही MRI हमें मसल्स उगरा देखने हो नर्स उगरा देखने हो बॉड़ी के अलग हिस्से में तो MRI आज़ेगा जहां हड़ी से रिलेटिड चीजें ज्यादा प्रिक करने हो अर्ली प्रिक करने हो फाइन प्रिक करना हो तो वहां CT scan काम आता है क्या brain tumor का reason ये भी हो सकता है कि पहले से आपके परिवार में किसी की history रही हो ऐसी या फिर आपको पहले कभी cancer हुआ हो उसका treatment चला हो देखिए hereditary cause of brain tumors बहुत ही कम है बहुत ही कम मातरा में होती है जैसे एक बीमारी है जिसको हम पोलते है neurofibromatosis ठीक है ये hereditary हो सकता है इसी तरह एक hemangioblastoma करके tumor है वो होता है आपके सिन्द्रों में होता है जिसमें भी the hereditary हो सकता है लेकिन समझने की बात है कि hereditaryphase brain tumors tremendous means when brain tumors YEikiolar में होती है इस drug st company होती है क्योंकि हो काफी कुछ मिलावट है, काफी जगह पे मिलती है, मैक्रोप्लास्टिक्स है, आप पर्फ्यूम्स यूज करते हैं, दियोडरेंस यूज करते हैं, इन सब में कुछ element of carcinogen होती है, तो क्या मोबाइल का सादा इस्तेमाल करना भी? मोबाइल का देखिए, इसमें बहुत कुछ research चल रहा है, फिलाल अभी तक यह नहीं दिखाया गया कि मोबाइल के वज़े से हो सकता है, लेकिन मैं बस थोड़ी holistic point से ही बताऊंगा कि जैसे हमें smoking और cancer establish करने में कम से कम 50 सर लगे, तो इसलिए हमें उसी तरह सावधानी रखनी पड़ेगी, जहां तक हो speaker phone में काम बात करनी की जरूरत है, जहां तक हो wired headphones लगा कि उससे बात करें, और जहां तक हो हर समय बात ना करें, messaging कर लिया जी बहुत बात आपने बताई कि जीवन शैली में, अगर हम सखरात्मा बदलाव करते हैं तो अच्छी सेहत ही होती है, पीकनेर चलते हैं जहां से प्रवीन सोनी जी है phone line पर, प्रवीन जी, good morning सवाल पूछिए, अगर आप देखें सबसे common symptom क्या है सब के साथ, तो सरदर्ध headache एक आता है, लगबख सब को होता है और इसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं, एक कारण होता है, exposure to pollution भी हो सकता है, commonest cause of headache is stress headache, या tension headache जो बोलते हैं, तो पूरा दिन आप काम करते रहते हैं, आपके जो muscle से बिलकुल contracted हो जाते हैं, तो अगर किसी को headache हुआ तो मेरा यह कहना है कि यह ना डरें कि आमें brain tumor ही हो गया है, इसके बहुत सारे कारण होते हैं, जब हम यह सारे कारण को निकाल देता है, फिर हम सोचते हैं कि शायद brain tumor है, फिर investigation करते हैं, जब headache brain tumor के वज़े से होता है, इसका बहुत ही specific symptoms होते हैं, एक तो है कि headache severe होता है, headache progressive होता है, मतलब आज का headache कल के headache से ज़्यादा है, बढ़ते जाता है हर समय, यह होता है early morning, सवेरे जब उढ़ते हैं, चार बजे या पांच बजे जब उढ़ते हैं, उस समय जब से ज़्यादा होता है, आप जैसे होलते है, आपकी ulty होती है, ulty हम बोलते है projectile vomiting, मतलब काफी दूर जा कभी-कभी headache जब जोर से होता है, तो आँखों में दुंदलापन हो सकता है, तो यह इस तरह के symptom से जो हम सोच सकते हैं, शाहद brain tumor हो, लेकिन हर एक headache को हमें नहीं सूचना चाहिए कि brain tumor हो, लेकिन डॉक्टर सिंग कई बार ऐसा होता है, कि हमें अपने सर में pulse feel होती है, कि कु मेरे सर में कुछ pulsatile feeling है, उसके साथ में headache है, तो एक migraine का भी feature है, माइग्रेन में भी pulsatile headache होता है, जो की commonly होता है, इसके अलावा anxiety में, बहुत ज़्यादा anxious sucks जो है, उसको भी महसूस होता है कि मेरे अंदर कुछ न कुछ बज रहा है, blood pressure high हो जाए, suddenly BP blood flow बढ़ जाए brain में, त इसके relationship brain tumor से establish कर दी जाए, brain tumor को समझने के साथ-साथ हमें यह भी रहता है, जैसे रुसारत ने बताया कुछ features है, फिर हम देखते है, over the years चलता चला जा रहा है, दवाईयों से फायदा नहीं हो रहा है, और उसके साथ में कुछ और added symptom आ रहे हैं, जो की brain के किसी unorgan की तरफ औ तब probability बढ़ जाती है, कि यह headache जो है उसके वज़स, जो महराष्टा चलते है, विश्नु जी है phone line पर, hello, नमस्कार अपना सवाल पूछे, आज नमस्ते, अपना सवाल पूछे, अपना सवाल पूछे, अमेरम में में नाजिया ताम दिखती, में आज जी ताम सुने आता है, सर में भी दर्ध है, में हाथ सुनु रहे हैं, उके आपको नजर कम आ रहा है, में हाथ सुनु जी, जात् σας मुझी समझ मिया है कि मुझे नजर कम आता है और शैद हाथ सुन रहे है, अब यह दो श्यूम्टम आ गे है, हाथ का सुनपन और नजर कम है अगर इसको हम यह लेकर चलें कि ब्रेइन टूमर है इसको नहीं नजर कम आ रहा है अपने उनकी उम्र कितनी है उनको कैटरेक्ट हो रहा हो हाथ सुनने हो सकता है सर्वाइकल बन रहा हो तो यह सिम्टम जो हैं मल्टिपल चीजों की तरफ सजेस्ट कर सकते हैं अब उनकी सुनपन है आखों में दिखाई नहीं दे रहा थोड़ा सा और क्लिनिकल डिटेल चाहिए होगा हमें चेक करना होगा आख के अंदर क्या है अगर उसके फंडस एक्जामनेशन में आखों के रोश्णी देखके तक कि उनमें पैपलेडीमा है या आप्टिका ट्रो अगर कहा हो कि असानी से सर्जरी हो सकती है या लोकेशन पर और कितना बड़ा हो ट्यूमर कैसे आप टै करते हैं अपने बहुत ही अच्छा प्रशन पूछा है काफे टेकनिकल है देखिए ट्यूमर कहीं पर भी हो सकता है और आज कर टेकनोलोजी काफी हद तक बढ़ गई ह क्योंकि आज कल माइक्रोस को बहुत अच्छी है मेंजिंग टेकनोलोजी बहुत ही फिंटास्टिक है आपके मिनिमली इन्वेजिव कर सकते हैं दूर भी डाल सकते हैं आज अफ ना हम ब्रें टुमर जहां पर ही हो एट लिस्ट हम उसको एक्सेस तो कर लेते हैं अच्छा इ अच्छी निकाल सकते हैं ओके नॉन एलिक्वेंट एरिया मतलब उस एरिया का कोई नोन फंक्शन नहीं है अच्छा जैसे ब्रें में कुछ एरिया जहां पर हाथ या पाओं का कंट्रोल हो सकता है उसका हम मोटर एरिया बोलते हैं तो अगर उस पर ट्यूमर हो तो हाथ या पाओं में कमजोर ही आ जाए कुछ स्पीच एरिया से वहां पर होगे तो बोलने या समझने में दिक्कत आ सकती है तो इस तरह कुछ नेम्ड एलिक्वेंट एरिया से अगर यहां पर ट्यूमर है तो डेफिनेटली कुछ कॉंप्लिकेशन हो सकती है लेकिन डॉक्टर क्या सर हैं सर्जरी है रेडियेशन है कीमो थरैपी है ऑब्जरवेशन है यह तीन चार आप्शन अवलेबल है उसका डिसीजन करता है ट्यूमर का लोकेशन कहां पर है साइज जहां आप रहते हैं आपके आसपास की फैसलिटी कैसी हैं सिम्टम कितने आ रहे हैं जैसे सारत ने बोल अब्जरवेशन लेकर फालो अप में देखते हैं तीन महिने में छे महिने में रिपीट स्कैन कराया कि उसको बढ़ रहा है तो आगे बढ़े तो ऑप्शन आजकल तीन से चार अवेलेबल है यह सर्जरी स्टिल रिमेंस अबेस्ट ऑप्शन अगर वह एसे सिबल है है उसमें रिकरेंस ट्यूमर होने के संभावना होती है क्योंकि इन ट्यूमर में सारे सेल नहीं निकलते हैं अच्यूमर के कुछ सेल जो है वाँ छूट जाते हैं जिनको ब्रेन नॉर्मल से डिफरेशेट करना असान नहीं होता डिस्पाइट और टेक्नोलोजी अवेलेबल कुछ सेल छूट जाते हैं जो बाद में मल्टिप्लाई करने लग जाते हैं तो वो रिकरेंस करके आएंगे जो बेनाइन ट्यूमर है नॉन कैंसरस है उसको निकाला जाता है पूरे के पूरा और उन में रिकरेंस होने के चांसे लगबग नेगलिजेबल होती है तो जैसे ड नमस्कार अपना सवाल पूछे मैं आपका लाइब प्रोग्राम चालो है जी बहुत हुशी हो रही है देकिन आप अपने प्रेशन दुबारा रखिए ब्रेन को ऑपरेट आप लाइव बता सकते हो ब्रेन को ऑपरेट लाइव तो नहीं बता सकते हैं लेकिन सर्जन से पूछेंगे मैंने एक बड़ी इंट्रेस्टिंग वीडियो देखी थी की ऑपरेशन थीटर में चल रहा है ब्रेन ट्यूमर का और पेशन जो है वो एक्टिव है और गिटार भी बजा रहा है तो आप नेसे सुलाते नहीं उसे बात्चित करते रहते हैं जी देख है जहां पर हाथ या पाउ बाउं का रहा है तो इस एरिया में अगर हम पूरी जेनर आले सिवेक करेंगे हो सके इस मरीज को हाथ कार में कम्सूरी आजाये तो इसली उसको पूरी अवे चर्टेशन करते हैं और इसमें उनको कुछ भी पेन नहीं आता है क्योंकि इंट्रेस्टिंग चीज यह है कि ब्रेन सारे बॉड़ी का पेन संसेशंशन लेता है लेकिन खुद उसके पास कोई संसेशन नहीं होता है तो अगर ब्रेन को तच करेंगे तो आपको कोई भी नहीं आएगे तो अब जब ब्रेन ट्यूमर का उपरेशन करते हैं यह हंडेड परसंट पेंलिस रहता है उसको अगर अगर आप सुन कर देंगे तो ब्रेन इतसल इस पेंलिस भाइं इमाजिन नहीं कर पार हूं मतलब आप के टार बजा रहे हैं और आपका खुला हुआ है और दो सर्चन सा सर्चरी कर रहे हैं यही तो evolution है न साइंस की जो कभी करने आजकल मतलब यह अवेक रिनाटमी का कंसेप्ट हम लोग पेशन कुछ हैसे हैं जो गीता का पार्ट कर रहे हैं उनको operation किया हूँ है कुछ लोग sweater बुन रहे हैं उनका operation हुआ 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 है कुछ सर्जरी उसका right upper limb जा सकता है तो हम उनसे कहते हैं लिखते रहो अगर speech जा रहे है उनसे बात करते रहे तो बात करते है मुवमेंट सर्जरी में अगर brain tissue को touch करते समय वो function उसका खराब हो रहा है या नहीं कर पा रहा है तो हमें पता लग जाता है कि यह उस समय इसको damage हो सकता है तो हम उस step को रोक लेते हैं जो कि अगर विहोशी में करते हैं तो शायद यह मिस हो जाता है एक तरह से life testing हो रही है कई बार दोक्टर हम सुनते हैं कि brain में पानी भर गया है तो क्या यह भी brain tumor से ही related है इसको हम hydrocephalus बोलते हैं जो brain है ना करीबन साड़े चार केजी का है ठीक है और यह बिलकुल एक जली जैसा होता है अच्छा ब्रेन को जाके में यहां पर रदू तो वह अपने वेट से ही इसका जो relative वजन है बहुत कम हो जाता है अच्छा वेट से कम भी होता है काफी कम होता है ठीक है अब यही पानी जब brain के अंदर भी cavities होती है और यही पानी अगर यह circulation होता रहता है अगर कहीं पर भी obstruction आ गया जो tumor के वज़े से भी हो सकता है तो पानी accumulate होता जाता है अंदर पानी भर जाता है जिसके वज़े से दुबारा सिम्टम सा सकते हैं जैसे हैडेक आ सकता है इसको अम रेज इंट्रकरिनल प्रशर टेंशन बोलते है अली में विश्परेवरत दिवस मनाया है हम कहते है जल का संकट ना हो पानी बचाईए अब देखें महना शरीर में भी पा पाते हैं ब्रेंट यूमर के तो हमारे पास क्या उस तरह से फिर डॉक्टर्स और सुविधाए उप्लक्त हैं मैं इंसिडेंटी नियूरलॉजिकल सुसाइटी ऑफ हिंडिया का प्रेजिडेंट हूं हमारे पास लगबग 4,000 रेजिस्टर नियूरो सर्जन है हिंदुस्तान मेरा अपना यह मानना है कि इसके अलावा कुछ और होंगे तो अगर हम हिंदुस्तान की टोटल पॉपूलेशन लेखते हैं तो यह लगबग आएगा साड़े तीन लाक के उपर एक नियूरो सर्जन है वो भी हम लोग डिस्ट्रिबूशन जो है बड़े शेहरों में सुवधाय हमारे हिंदुस्तान में ब्रेन टूमर सर्जरी की इंटरनेशनल लेवल की हैं हर लिहाज से हमारे मरीज को हिंदुस्तान से बाहर जाने की जरूरत नहीं है 100% उसका इलाज उतना ही अच्छा हिंदुस्तान के most of places में हो जाएगा जहां के वर्ट के किसी मेरे चाह है कीमो थरैपी देनी हो चाहे उसके रिहाबिलिटीशन करना हो तो फैसिलिटी जो है आजकल हिंदुस्तान की वर्ट क्लास हैं बलकि लोग बाहर से ऑपरेशन कराने हिंदुस्तान में आ रहे हैं मैडिकल तूरिजम हिंदुस्तान का ग्रोथ कर रहा है इसी दिए हमारी फै मैंडफुलने सबके लिए अपलिकाबल है हम अपने ब्रेंस को सुच अफ नहीं करते हैं देखे गाड़ी आप गंटे के ले चलाएं तो गाड़ी हीट अप हो जाएगा तो ब्रें भी तो एक तिंकिंग मेशीन है ब्रें कंजियूम्स 20 परसंट अफ थे नर्जी रिसोर्स करते हैं आपको सुच अफ करने की वो आदत रगाने चाहिए वो जरूरी है तो आश्या करते हैं हम ब्रें हेल्थ को लेकर और सजक होंगे और कुदर नखासता अगर ब्रें ट्यूमर हो जाए तो घबराने की बात नहीं है साइंस ने बहुत तरक्की कर लिए हमारे पास बह प्रदलजीत आपका ड्रशारचता आपका बहुत बहुत आबार थी कि benefiting जोड़ी तब